Hello and welcome back to my channel my home and kitchen tips. Friends, video start करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद एक बेल आइकन आएगा, उसे भी प्रेस करना है, जिससे नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
फ्रेंड्स, आज मैं आपको पेन और पेंसिल का एक बहुत ही अच्छा इस्तेमाल बताने जा रही हूँ इस वीडियो में। पेन पेंसिल के साथ साथ मैं आपको कैरी बैग का यूज करने का तरीका भी बताऊंगी, यानी कि जो फैब्रिक कैरी बैग्स होते हैं आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये अक्सर हमारे घर में काफ़ी सारे मिल जाते हैं। आप कोई सी भी एक पूरी पेंसिल ले सकते हैं और इस तरह का बड़ा पेन ले सकते हैं। ये बुक शॉप से बहुत ही सस्ते में आपको आसानी से मिल जाएगा। और ये फैब्रिक कैरी बैग है तो ये भी हमारे घरों में पड़े ही रहते हैं, तो किसी भी कलर के फैब्रिक कैरी बैग्स आप ले सकते हैं इसके लिए। तो सबसे पहले हमने एक मीडियम साइज़ की प्लेट ली है और कार्डबोर्ड के ऊपर इसे रख करके एक सर्कल तैयार करना है। सर्कल के अंदर एक छोटा और सर्कल बनाना है, तो इसके लिए मैं सर्कल के अंदर थ्री सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर इस तरह से फोर डॉट्स लगा रही हूँ और बाद में हम इनके बीच में एक एक डॉट और लगा लेंगे, तो इस तरह से एट डॉट्स हो जाएंगे और इन डॉट्स को मिला करके हम एक छोटा सर्कल तैयार कर सकते हैं। अब सारे डॉट्स को इस तरह से गोलाई में मिला देना है। आप अंदाजे से भी छोटा सर्कल इसके अंदर बना सकते हैं, बट इस तरह से बनाने से यह इवन रहेगा, हर जगह इसकी चौड़ाई बराबर रहेगी। ये देखिए, तो इसे कट कर लेंगे। ये देखिए कट कर लिया है, इसकी चौड़ाई दो सेंटीमीटर है। अब हमने एक हार्ट शेप बनानी है दूसरे कार्डबोर्ड पर। तो ये देखिए, पहले आपने एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है और इस तरह से एक हार्ट का शेप बना लें, मीडियम साइज़ का। इसके अंदर एक छोटा हार्ट और ड्रॉ करना है। इसकी भी हमने चौड़ाई दो सेंटीमीटर रखी है और इसे बाहर से कट कर लेते हैं और अंदर से इसे कटर की हेल्प से कट करेंगे। इसी तरीके से हमने सर्कल को भी कट कर लिया था। तो इस तरह से हम दो कर्टन होल्डर्स बना रहे हैं, यानी कि टाई बैक बनाने का तरीका बता रही हूँ आपको। तो ये हमने एक सर्कल कट कर लिया है और एक हार्ट शेप कट कर ली है। अब एक सेलो टेप लेकर के इस तरीके से कवर कर देंगे इसको। पूरे कार्डबोर्ड को इसी तरीके से कवर करना है। ये देखिए, कट कर दिया है इसको और इसके बाद इसे अच्छे से प्रेस कर लें इस तरीके से। और इसी तरीके से हमने हार्ट शेप का जो कार्डबोर्ड कट किया है उसे भी कवर कर लिया है सेलो टेप से, इसे भी प्रेस कर लिया है। अब ये दो पीस रेडी हो गए हैं।
इस तरह से हम दो अलग अलग पीस तैयार कर रहे हैं अलग अलग डिज़ाइन में। तो पहले हमने सर्कल वाले शेप को लिया है और यहाँ पर मैं रिबन लपेट रही हूँ इसके ऊपर। तो एक जगह मैंने इसे पेस्ट कर लिया है और उसके बाद हमने बीच बीच में ग्लू लगा करके चिपकाते जाना है और पूरे सर्कल को कवर कर लेना है इसी तरीके से। ये देखिए आधा कवर हो गया है, बाकी हिस्से को भी हम इसी तरीके से कवर कर लेंगे। और जो हार्ट शेप का हमने कार्डबोर्ड कट किया है उसको भी मैंने रेड कलर के रिबन से कवर करके ऑलरेडी रखा हुआ है। और अब मैंने पेन लिया है, इसके ऊपर मैंने लटकन का जो धागा होता है इस तरीके से लपेट दिया है। उसके बाद ग्लू लगाकर पेस्ट करना है और इसे भी कवर करना है हमने रिबन से। रिबन को हमने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। इसके बाद हमने फिर से थोड़ा सा ग्लू लगाना है और फिर से हमने रिबन को लपेटना है पेन के ऊपर इस तरीके से। कर्टन होल्डर हम राउंड शेप में बना रहे हैं, वो थोड़ा सा बड़ा है तो इसके लिए मैंने पेन का यूज़ किया है। पेन का साइज़ थोड़ा सा लंबा है पेंसिल से, तो हम इसमें इजीली दो कर्टन को होल्ड कर सकते हैं आसानी से। ये देखिए, पेन को हमने पूरा कवर कर लिया है और किनारे पर आकर हमने ग्लू लगाना है और इसे अच्छे से लपेटते हुए कट करके फिर से पेस्ट कर देना है। इस तरह से एक रॉड बन जाएगी। तो चलिए इसे कट कर लेते हैं और बचे हुए रिबन को इसी तरीके से पेस्ट कर देना है। तो आप रिबन की जगह पर कोई लेस भी यूज कर सकते हैं। इसी तरीके से हमने पेंसिल को भी कवर करना है। इस तरह से देख सकते हैं दोनों पीस हमारे रेडी हैं। हार्ट शेप का जो पीस है उसको भी हमने इस तरीके से तैयार कर लिया है रॉड के साथ में, पेंसिल के साथ, और ग्रीन कलर में हमने पेन का यूज़ किया है। अब हमने इनको डेकोरेट करने के लिए फ्लावर्स बनाने हैं, तो शॉपिंग बैग को इस तरीके से कट करना है। थ्री सेंटीमीटर चौड़ी स्ट्रिप्स मैंने कट कर ली हैं। एक स्ट्रिप को कट करने के बाद हमने दूसरा कैरी बैग लिया है और उसके नाप से इस तरह से निशान लगाने हैं और यहीं से हम स्ट्रिप्स कट कर लेंगे इसमें से। इस तरीके से हमें फाइव फ्लावर्स बनाने हैं, तो हमें फाइव स्ट्रिप्स चाहिए। तो चलिए इन्हें इस तरीके से कट कर लेते हैं। अब इसे ओपन करना है और इसको कट लगाकर इस तरीके से खोल लेना है। ये एक्स्ट्रा है, इसे कट कर देते हैं। और इसके बाद इस तरीके से फोल्ड करना है, इसे अच्छे से प्रेस कर लें इसे और फिर इस तरीके से फोल्ड करेंगे।
एक फोल्ड और लगाना है। इस तरीके से हमने इसमें फोर फोल्ड्स लगा दिए हैं। अब हमने इसे कट करना है बराबर करने के बाद। तो ये देखिए, थोड़ी सी दूरी पर हमने मार्क्स लगाने हैं। इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर लें ताकि पता चल सके हमने कितने गहरे कट्स लगाने हैं इसमें। एक कट लगा लेते हैं इस तरीके से और बाकी कट्स भी हमने इसी तरीके से लगाने हैं पास पास। लाइन से आगे नहीं निकलने चाहिए कट्स। तो इस तरीके से हमने कट्स लगा लिए हैं इसमें। अब इसे हम ओपन कर लेते हैं। एक जगह और रहता है, यहाँ पर भी कट लगा लेते हैं। पूरा ओपन नहीं करना है इसे, एक ही फोल्ड खोलना है इसका और बस इस तरीके से ग्लू लगा करके इसे घुमाते हुए पेस्ट कर लेना है। तो इस तरीके से हमारे फ्लावर्स तैयार हो जाएंगे। बीच बीच में ग्लू लगा करके इसे चिपकाते जाएं और इस तरीके से रोल करते जाना है। बस लास्ट में ग्लू लगाना है और जितनी भी परतें इसके अंदर हैं उनको सबको चिपका देना है इस तरीके से। तो इसी तरह से हमने सारे फ्लावर्स रेडी करने हैं। ये देखिए, ऊपर से इस तरीके से खोल दें इसको और ये नीचे से काफ़ी एक्स्ट्रा है तो इसे कट कर देंगे और थोड़ा सा ग्लू लगा दें यहाँ पर ताकि ये फिक्स रहे अपनी जगह पर। और इसी तरीके से हमने बाकी के फ्लावर्स भी रेडी कर लेने हैं। अब मैंने एक पतली लेस ली है और इस तरीके से सेंटर में इसे पेस्ट करना है सर्कल के चारों तरफ। तो इसी तरीके से कंप्लीट कर लेते हैं इसको और बची हुई लेस को कट कर देंगे। ये देखिए, सर्कल हो गया है कंप्लीट। अब हमने फ्लावर्स को इस तरीके से सेट कर लिया है और एक एक फ्लावर को उठा करके ग्लू लगाकर उसी जगह पर पेस्ट करते जाएंगे। तो हाफ सर्कल में हमने इसे पेस्ट करना है। ये देखिए इस तरीके से। तो मैंने फाइव फ्लावर्स लगाए हैं यहाँ पर और बीच में मैं इस तरीके से मोती लगा देती हूँ सारे फ्लावर्स के ऊपर। और आप देख सकते हैं ये हमारा कर्टन होल्डर बनकर तैयार हो गया है। एक पीस रेडी है। इसी तरीके से हमने दूसरे पीस को रेडी करना है और इसमें मैं स्टोन चेन लगा रही हूँ सेंटर में इस तरीके से। ये भी बहुत अच्छी लगती है और पतली होती है तो इजीली किसी भी शेप के ऊपर इसे चिपकाया जा सकता है। यहाँ पर इसे पेस्ट कर देते हैं। इसे डेकोरेट करने के लिए मैं रेडीमेड फ्लावर्स का यूज़ कर रही हूँ। इस तरीके से ऊपर की तरफ फ्लावर्स चिपका रही हूँ इसके ऊपर और यहाँ पर मोती भी लगा दूँगी इसी में। तो ये हमारा हार्ट शेप का कर्टन होल्डर बनकर तैयार हो गया है। दोनों पीस बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं और बनाना भी इनको काफ़ी आसान है। तो चलिए मैं दिखा देती हूँ इन्हें किस तरीके से यूज़ करना है।
ये डबल कर्टन्स हैं तो इसमें मैं बड़े वाले कर्टन होल्डर का यूज़ कर रही हूँ। इस तरीके से पकड़ना है, आपने प्लेट्स बनानी है और इस तरीके से हाथ डालते हुए प्लेट्स को बाहर की तरफ निकालना है। और अब हम इसमें रॉड को इस तरीके से सेट कर देंगे और ये देखिए आपका कर्टन इजीली होल्ड हो जाएगा। आप आसानी से इसे लगा सकते हैं और रॉड को खींच करके आप आसानी से इसे निकाल भी सकते हैं। और ये देखिए बहुत ही अच्छा दिख रहा है ये। ऊपर से नीचे तक इसका लुक दिखा देती हूँ मैं आपको। तो ये हमने थोड़े से बड़े साइज़ में बनाया था, तो ये टू कर्टन्स को इजीली होल्ड कर सकता है और इस तरह से कर्टन की खूबसूरती भी बढ़ जाती है। आप इस तरह के कर्टन होल्डर्स का यूज़ करेंगे तो आपका रूम बहुत ही अच्छा दिखने वाला है। और ये हमारा दूसरा पीस है और इसे मैंने सिंगल कर्टन के अंदर लगाया है क्योंकि ये थोड़ा सा छोटे साइज़ में था। इसे भी हमने उसी तरीके से लगाया है जैसे मैंने आपको पहले बताया था। और ये पीस भी बहुत ही अच्छा दिख रहा है, तो आप पेयर में तैयार कर सकते हैं इनको या फिर सिंगल पीस भी बना सकते हैं। कार्डबोर्ड के ऊपर हमने जो टेप लपेटा था उसकी वजह से काफ़ी मजबूत भी हैं और ड्यूरेबल हैं, तो आप इन्हें ज़रूर बनाइए। Thanks for watching.